आज की इस कक्षा में हम linear equation in one variable अर्थात एक चर वाले रैखिक समीकरण के प्रश्नावली 8.3 के प्रश्नों को हल करने जा रहे हैं। प्रश्न संख्या एक है, सरल कीजिए। इसका पहला प्रश्न ले रहा हूँ, 5x minus three by two x equal to two. इस तरह के समीकरण को हम वज्र गुणन वज्र गुणन या क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके हल करेंगे। तो ये क्या होता है वज्र गुणन? इसे हम साधारण शब्दों में तिरछा गुणन भी कर सकते हैं, तिरछी गुणन भी कर सकते हैं। तो यहाँ 5x minus three by two x equal to two है, तो इसे हम इस तरह से समझ सकते हैं, 5x minus three by two x equal to two by one. यहाँ कुछ हर में नहीं दिख रहा है इसलिए ये वन है। तो इस विधि में हम आ, इसका गुना इससे, मतलब फाइव एक्स माइनस थ्री का गुना एक से और टू एक्स का टू से गुना करेंगे, तो ये हमें रैखिक समीकरण मिल जाएगा। तो आइए इसका गुना करते हैं। एक से गुना करते हैं फाइव एक्स माइनस थ्री का और ये टू से गुना कर रहे हैं टू एक्स का, तो ये हो जाएगा five x minus three equal to four x. अब ये हमारा रैखिक समीकरण आ गया। अब इसको हम पूर्व में जिस तरह से हल करते थे उसी तरह से हल करेंगे। आ, इस प्रश्न को मैं हल कर दे रहा हूं आगे भी, या फाइव एक्स माइनस थ्री, और अभी क्या करेंगे कि समीकरण के दोनों ओर तीन ऐड कर देंगे। ये plus three equal to four x plus three, तो ये माइनस थ्री प्लस थ्री ये कैंसिल हो गया, तो आ गया five x equal to four x plus three. अब समीकरण के दोनों ओर हम फोर एक्स माइनस कर दे रहे हैं, तो five x minus four x equal to four x plus three minus four x, तो ये four x plus four x और माइनस फोर एक्स कैंसिल हो गया, तो आ, x का मान आ गया थ्री।
इसी तरह से हम अन्य प्रश्नों को भी हल कर सकते हैं। आ, जैसे इसका y का गुना इससे होगा और y प्लस फिफ्टीन का इससे गुना होगा, और जब गुना करके हम इस तरह से लाएँगे तो वो रैखिक समीकरण में तब्दील हो जाएगा। तो बाकी प्रश्न आ, को मैं आपके लिए छोड़ दे रहा हूँ, आप स्वयं से इन प्रश्नों को हल करें। मुझे पूरी आशा है कि इस एक प्रश्न को देखकर, इसके हल को देखकर आप अन्य प्रश्नों को भी हल कर पाएँगे। यहां दो प्रश्न है, मैं एक प्रश्न को हल करूँगा और ये मैंने चुना है दूसरा नंबर प्रश्न, क्योंकि ये थोड़ा सा लंबा दिख रहा है आ, या बड़ा कहें, बड़ा दिख रहा है ये प्रश्न। चलिए, तो ये है seven into two y minus five plus two into five y plus one plus nine into y plus eight is equal to zero. या ये अब हम गुना करते हैं, ये हो गया fourteen y minus thirty five plus ten y plus two plus nine y plus seventy two is equal to zero. अब हम क्या करेंगे कि सुविधा के लिए जो चर वाले जो पद हैं उन्हें एक जगह रखते हैं और अचर को एक जगह। तो ये fourteen y plus ten y plus nine y इसे हमने लिखा। अब ये जो अचर हैं ये प्लस साइन वाले उसे पहले लिखते हैं, plus two plus seventy two, अब इसके बाद माइनस वाला तो माइनस थर्टी फाइव, इससे हमें थोड़ी सुविधा होगी। अब ये 14 प्लस टेन प्लस नाइन इसे अब हम ऐड करते हैं तो ये हो जाएगा थर्टी थ्री वाई, और ये two plus seventy two seventy four minus thirty five is equal to zero, या थर्टी थ्री वाई, आप सेवेंटी फोर से थर्टी फाइव हम माइनस करते हैं तो ये आ जाता है thirty nine is equal to zero. अब क्या करेंगे कि समीकरण के दोनों ओर हम 39 माइनस कर देते हैं, तो ये होता है thirty three y plus thirty nine minus thirty nine is equal to zero minus thirty nine. तो ये प्लस थर्टी नाइन और माइनस थर्टी नाइन ये कैंसिल हो गया, या thirty three y is equal to minus thirty nine. अब इस समीकरण के दोनों ओर हम 33 से भाग दे दे रहे हैं, thirty three y by thirty three is equal to minus thirty nine by thirty three.
तो ये 33 33 कैंसिल हो जाएगा तो यहाँ बचेगा y equal to. अब यहाँ क्या कर रहे हैं, तीन से दोनों को आ, काट रहे हैं या भाग दे रहे हैं, तो ये हो जाएगा 13 बाई एलेवन। तो हमारा y का मान आ गया माइनस थर्टीन बाई एलेवन। ठीक इसी तरह से हम क्वेश्चन नंबर वन को भी हल कर सकते हैं, या आप खुद से करेंगे। प्रश्न संख्या तीन, सोनू और मोनू की वर्तमान आयु का अनुपात चार अनुपात पांच है। पांच वर्ष बाद उनके आयु का अनुपात पांच अनुपात छह होगा। उनकी वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। मान लिया कि सोनू की वर्तमान आयु बराबर फोर एक्स एवं मोनू की वर्तमान आयु बराबर फाइव एक्स, तो पांच वर्ष बाद उनकी आयु क्या होगी? जो वर्तमान आयु है उससे पांच वर्ष ज्यादा होगी, अर्थात सोनू की आयु वर्तमान में फोर एक्स है तो पांच वर्ष बाद हो जाएगी फोर एक्स प्लस फाइव। इसी तरह मोनू की आयु हो जाएगी फाइव एक्स प्लस फाइव। अब इनके आयु का अनुपात पांच वर्ष बाद, है ना, पांच वर्ष बाद इनकी आयु का अनुपात होता है पांच अनुपात छह, अर्थात फोर एक्स प्लस फाइव बटा five x plus five equal to पांच बटा छह, ये पांच अनुपात छह हो गया। अब इसे हम किस तरह से हल करेंगे? इसे अब हम वज्र गुणन विधि से हल करेंगे, यानी क्रॉस मल्टीप्लिकेशन। तो आइए इसे करते हैं। आ, ये फोर एक्स प्लस फाइव को हम छह से गुना करेंगे, six into four x plus five, और इसी तरह से इधर हो जाएगा five into five x plus five. तो इसे गुना करते हैं, ये चौबीस एक्स प्लस तीस इक्वल टू पच्चीस एक्स प्लस पच्चीस। अब हम क्या कर रहे हैं कि दोनों ओर तीस घटा दे रहे हैं, तो चौबीस एक्स प्लस तीस माइनस तीस इक्वल टू पच्चीस एक्स प्लस पच्चीस माइनस तीस। तो ये प्लस तीस और ये माइनस तीस कैंसिल हो गया, तो ये हमारा आ गया चौबीस एक्स इक्वल टू पच्चीस एक्स माइनस पांच। अब दोनों ओर हम पच्चीस एक्स माइनस करेंगे, तो चौबीस एक्स माइनस पच्चीस एक्स इक्वल टू पच्चीस एक्स माइनस फाइव माइनस ये पच्चीस एक्स, तो ये प्लस पच्चीस एक्स माइनस पच्चीस एक्स कैंसिल हो गया, तो ये आ गया हमारा minus x equal to minus five. अब दोनों ओर अगर हम माइनस वन से गुना कर दें तो ये हो जाएगा एक्स इक्वल टू फाइव। तो x का मान हमारा फाइव आ गया, इसलिए आ, सोनू की वर्तमान आयु बराबर ये फोर एक्स है, यानी four into five is equal to बीस वर्ष। ठीक इसी तरह से मोनू की वर्तमान आयु ये हो जाएगी फाइव इंटू फाइव यानी पच्चीस वर्ष। प्रश्न संख्या चार, एक परिमेय संख्या का हर अंश से चार अधिक है। यदि अंश और हर प्रत्येक में एक जोड़ दिया जाए तो एक बटा दो प्राप्त होता है। वही परिमेय संख्या ज्ञात कीजिए। तो मान लिया कि अंश बराबर x, तो हर चूंकि अंश से चार अधिक है तो हर हमारा हो जाएगा x प्लस फोर। अब प्रश्न का शर्त क्या है, यदि अंश और हर प्रत्येक में एक जोड़ दिया जाए, देखिए अंश में हमने एक जोड़ दिया, हर में भी एक जोड़ दिया, तो क्या प्राप्त होता है, एक बटा दो बराबर एक बटा दो। अब वज्र गुणन से हम इसका हल निकालेंगे। तो वज्र गुणन में क्या होगा, इस दो से ये x प्लस वन का गुना हो जाएगा और एक से ये जो हर है उसका गुना होगा। तो आइए गुना करते हैं। तो ये होगा two into x plus one और one into x plus four plus one. तो ये दो से गुना हो गया टू एक्स प्लस टू और ये एक से गुना होगा तो यही रह जाएगा x plus four plus one. तो ये हो गया two x plus two is equal to x plus five. अब इसे हल करना बिल्कुल आसान है, इस तरह के बहुत सारे प्रश्नों को आपने हल किया है। आ, या टू एक्स प्लस टू दोनों ओर हम दो घटा दे रहे हैं, तो ये दाहिनी तरफ भी हम घटा रहे हैं, तो ये plus two minus two cancel हो गया, तो two x equal to x plus three. अब दोनों ओर हम x घटा दे रहे हैं, तो two x minus x equal to x plus three minus x, तो प्लस एक्स और माइनस एक्स ये कैंसिल हो गया, या x बराबर थ्री। तो अब हमारा अंश क्या होगा, इसलिए अंश बराबर तीन और हर क्या होगा, चार अधिक है तो तीन जोड़ चार यानी सात। तो वह परिमेय संख्या क्या होगी, अंश बटा हर यानी तीन बटा सात। प्रश्न संख्या पांच, एक परिमेय संख्या का अंश उसके हर से आठ अधिक है। यदि अंश में सत्रह जोड़ दिया जाए तथा हर में एक घटा दिया जाए तो हमें तीन बटे दो प्राप्त होता है। वह परिमेय संख्या ज्ञात कीजिए। तो मान लिया कि परिमेय संख्या का हर x है तो अंश उससे आठ अधिक है, इसलिए अंश हो जाएगा x plus आठ। तो हमारा परिमेय संख्या क्या होगा? अंश बटा हर। तो अंश है x plus आठ बटा x। अब इस प्रश्न में कह रहा है कि यदि अंश में सत्रह जोड़ दिया जाए, चलिए अंश में हम सत्रह जोड़ दे रहे हैं, प्लस ये सेवनटीन, तथा हर में एक घटा दिया जाए, तो हर में एक घटा दे रहे हैं, तो ये हो जाता है तीन बटा दो। आ, तो ये हो जाएगा हमारा x plus ट्वेंटी फाइव बटा x minus one equal to three by two. अब आ, इसे हम वज्र गुणन के द्वारा का प्रयोग करके हल करेंगे और इसे रैखिक समीकरण में बदलेंगे। तो आइए हम इसका गुना करते हैं x plus twenty five को टू से और x minus one को थ्री से। तो ये हो जाएगा टू एक्स, देखिए टू से हम इसे x करते हैं, two x plus fifty equal to, ये तीन से इसे करेंगे थ्री एक्स माइनस थ्री। अब क्या करेंगे कि हम समीकरण के दोनों ओर 50 घटा दे रहे हैं, तो two x plus fifty minus fifty equal to three x minus three minus fifty. तो ये plus fifty minus fifty cancel हो गया, ये हमारा आ गया two x equal to three x minus fifty three. अब हम दोनों ओर थ्री एक्स माइनस कर रहे हैं, तो two x minus three x equal to three x minus fifty three minus three x. तो ये प्लस थ्री एक्स और माइनस थ्री एक्स कैंसिल हो गया, तो ये आ गया minus x equal to minus fifty three. अब दोनों ओर अगर हम माइनस वन से गुना कर दें तो ये हो जाएगा x बराबर फिफ्टी थ्री। तो इसलिए हमारा हर निकल गया, हर बराबर फिफ्टी थ्री। तो अंश क्या होगा, इससे आठ अधिक होगा, यानी फिफ्टी थ्री प्लस एट ये हो जाएगा सिक्सटी वन। तो हमारा परिमेय संख्या क्या होगा, इसलिए परिमेय संख्या बराबर अंश बटा हर यानी इकसठ बटे तिरपन।